किसान भाइयों, आम में एक बहुत महत्वपूर्ण कीड़ा होता है जिसका नाम है आम का लाल फल छेदक कीड़ा। और ये कीड़ा को हम लोगों ने 2016 से बिहार में पहला नोटिस किए और उसके बाद यूनिवर्सिटी ने इसके ऊपर काम करना शुरू किया कि कैसे इसको नियंत्रण किया जाए। तो इसका जो मादा जो कीड़ा है, मादा कीड़ा और इसका लार्वा दोनों ही बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत बुद्धिमान है। वयस्क में आते हैं मादा और नर, ये दोनों का जो मेटिंग का, मिलन का जो समय है वो है शाम के समय। इसलिए किसान भाई आप कभी भी इसका तितली को दिन में आप नहीं देख सकते हैं। शाम के वक्त इसका मिलन होता है। उसके बाद इसका जो मादा है वो मादा मैं दिखाने का प्रयास करूँगा कि कौन सी जगह पे ये ये अंडा देने का, अंडा देना सुनिश्चित करते हैं। यह अगर एक आम का फल है तो ये डंठल के आसपास में ये गुच्छे में हो सकते हैं। गुच्छे में अगर होगा तो चार मैक्सिमम हो, होगा और नहीं तो एक एक करके अंडा देंगे। फिर अंडा देने के बाद उस अंडा से जो लार्वा निकलेगा वो लार्वा इस जगह पे छेदा ना करके वो छेदा करते हैं बिल्कुल अपोजिट साइड में, यानी कि इस जगह पे, इस जगह से वो छेदा करके अंदर के तरफ वो खाने का खाने का प्रयास करते हैं और अंदर के तरफ घुस जाते हैं। तो किसान भाइयों, आप लोगों को ये नहीं लग रहा है कि इस जगह पे वो छेदा क्यों नहीं किया, इस जगह पे छेदा क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे इस आम का जो छिलका है, इस छिलका का जो थिकनेस है वो थिकनेस इस जगह पे, इस जगह पे सबसे ज़्यादा है उसका थिकनेस है, और इस जगह पे उसका थिकनेस सबसे कम है। तो मैं क्यों बार बार बोल रहा हूँ कि बहुत बुद्धिमान होते हैं कि उसको पता है कि मेरा मैंडिबल छोटा छोटा जो लार्वा है उसका मैंडिबल बहुत ही छोटा छोटा होते हैं, नाजुक होते हैं। तो वो ये अपोजिट साइड में आके यहाँ पे जो पतला वाला छिलका है उस छिलका को आसानी से बोर करके अंदर की तरफ बहुत आसानी से वो खा सकते हैं और खाते खाते वो बीज तक पहुंचते हैं। आम के अंदर जो बीज है उस बीज का जो बीज को हुई ही वो खाना पसंद करते हैं। अगर मैं ये कहूँ कि वो कौन सी पोर्शन को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो आम का जो पोर्शन हम लोग खाते हैं उस पोर्शन को वो प्रेफर नहीं करके वो बीज के अंदर खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो जैसे यहाँ पे छेदा किया तो डेफिनेटली इस जगह पे एक काला धब्बा हम लोगों को दिखाई पड़ते हैं, जो हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। इस आम को अगर आप गौर से देखेंगे तो इस आम के पूरी कोई भी कोई भी पोर्शन में इसका सिम्टम है नहीं। सिर्फ कहाँ पे सिम्टम है, इस जगह पे देखिए एक काला धब्बा पड़ गया है और ये आम गिर चुका था, हम इसको बगीचे से उठाए। तो यानी कि इस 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 जो आम का लाल फल छेदक जो कीट है उसके कारण आम का फल गिर जाता है, तो आपको ये नुकसान पहुंच सकता है। तो इस फल छेदक कीड़े के कारण आपका बागीचा से आम गिर जाते हैं, मतलब प्रीमैच्योर्ड फ्रूट ड्रॉपिंग होते हैं।